हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GGH भर्ती 2020 के बारे में, जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और जनरल हॉस्पिटल के अंतर्गत होने जा रही है। पोस्ट है Staff Nurse, sweeper, guards and others, जिनके लिए एक हज़ार चार सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक हज़ार चार सौ चौहत्तर वैकेंसियों पर यह भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कम से कम सातवीं या फिर दसवीं या ITI या डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है। दोस्तों, अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी जमा नहीं करानी होगी। आप इस भर्ती के लिए बिना किसी एप्लीकेशन फ़ी के आवेदन कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप इन पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हो और अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा इन पोस्ट का eligibility criteria, age limit, selection process, application fees, salary package, और जानना होगा आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि ये कंप्लीट डिटेल्स आगे इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, ये आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसके द्वारा मैं आपको इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं आप बिना वक्त गवाए। यह भर्ती कोविड नाइन्टीन के चलते government medical college and general hospital के अंतर्गत होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और जनरल हॉस्पिटल के अंतर्गत यह भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए आप ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। दोस्तों, आवेदन करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होना ज़रूरी है और किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी निकली है, सैलरी आपको यहाँ पर कितनी मिलने वाली है, जो कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। दोस्तों, GDMO पोस्ट के लिए, general duty medical officer post के लिए दो सौ तिहत्तर वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए एमबीबीएस या बीडीएस होना ज़रूरी है। सैलरी आपको सत्तर हज़ार रुपये पर मंथ मिलने वाली है। Speciality डॉक्टर के लिए एक सौ चार वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए एमडी क्वालिफिकेशन में होना ज़रूरी है और सैलरी आपको मिलने वाली है एक लाख पचास हज़ार रुपये पर मंथ। Staff Nurse के लिए चार सौ तिरासी वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए जीएनएम डिप्लोमा या फिर नर्सिंग के अंतर्गत बीएससी डिग्री आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है चौंतीस हज़ार रुपये पर मंथ। Anaesthesia Technician के लिए एक सौ उन्नीस वैकेंसीज निकली है।
और अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में कम से कम डिप्लोमा होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है तेईस हज़ार सौ रुपये पर मंथ। Lab Technician के लिए सत्तर वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए डीएमएलटी कोर्स आपका कंप्लीट होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ। ECG Technician के लिए सत्ताईस वैकेंसी निकली है। ईसीजी सर्टिफिकेट आपके पास अप्लाई करने के लिए होना ज़रूरी है और सैलरी अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलने वाली है। Dietician के लिए एक वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए बैचलर डिग्री होना ज़रूरी है। सैलरी मिलने वाली है पैंतीस हज़ार एक सौ बीस रुपये पर मंथ। Pharmacist के लिए चौबीस वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए दो साल का डिप्लोमा आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ। Electrician के लिए सोलह वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए ITI या फिर डिप्लोमा आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी मिलने वाली है सत्रह हज़ार रुपये पर मंथ। Plumber के लिए सात वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए डिप्लोमा या फिर ITI आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है तेरह हज़ार रुपये पर मंथ। Statistician के लिए तीन वैकेंसीज निकली है। से अप्लाई करने के लिए बैचलर डिग्री होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है इकतीस हज़ार चार सौ साठ रुपये पर मंथ। Biomedical Technician पोस्ट के लिए तीन वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए डिप्लोमा आपके पास होना ज़रूरी है और साथ ही साथ एक्सपीरियंस भी आपको होना ज़रूरी है। सैलरी मिलने वाली है चौदह हज़ार रुपये पर मंथ। Biomedical Engineer के लिए एक वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए बैचलर डिग्री आपके पास होना ज़रूरी है और साथ ही साथ एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है पचास हज़ार रुपये पर मंथ। Physiotherapist के लिए तीन वैकेंसीज निकली है। बैचलर डिग्री अप्लाई करने के लिए होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है बत्तीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये पर मंथ। Sweeper के लिए एक सौ नब्बे वैकेंसीज निकली है। सातवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सातवीं पास के साथ साथ आपको एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है तेरह हज़ार रुपये पर मंथ। Security गार्ड के लिए नब्बे वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए दसवीं पास प्लस एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है तेरह हज़ार रुपये पर मंथ। MNO के लिए एक सौ तिरानवे वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए दसवीं प्लस फर्स्ट एड सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है बारह हज़ार रुपये पर मंथ। FNO के लिए एक सौ तिरानवे वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए दसवीं प्लस फर्स्ट एड सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है बारह हज़ार रुपये पर मंथ। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पंद्रह वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए कोई भी डिग्री आपके पास होना ज़रूरी है। साथ ही साथ PGDCA आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ। Radiographer के लिए अट्ठारह वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए डिग्री या सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको पिचहत्तर हज़ार रुपये पर मंथ मिलने वाली है। धोबी के लिए तेरह वैकेंसीज निकली है और अप्लाई करने के लिए सातवीं पास होना ज़रूरी है। दोस्तों, साथ ही साथ एक्सपीरियंस आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है तेरह हज़ार रुपये पर मंथ।
CSSD Maintenance के लिए पाँच वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए डिप्लोमा और साथ ही साथ एक्सपीरियंस आपके पास होना ज़रूरी है। सैलरी आपको मिलने वाली है चौदह हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ, जो कि टोटल एक हज़ार चार सौ चौहत्तर वैकेंसीज निकली है। इन वैकेंसीज के लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन। अप्लाई ऑफलाइन करने के लिए स्टार्टिंग डेट है अट्ठाईस सात दो हज़ार बीस और लास्ट डेट है सात आठ दो हज़ार बीस। यहाँ दोस्तों अट्ठाईस सात दो हज़ार बीस से सात आठ दो हज़ार बीस तक आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको यह एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को कम्प्लीटली फिलअप करना होगा। कम्प्लीटली फिलअप करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर देना है ऑफिशियल एड्रेस पर। ऑफिशियल एड्रेस आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए लास्ट डेट है सात आठ दो हज़ार बीस। जी हाँ दोस्तों, सात आठ दो हज़ार बीस से पहले ही आपको यह एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर लेना है। दोस्तों एक बड़ी बात यह है, आपको यहाँ पर कोई भी आवेदन शुल्क जमा नहीं कराना होगा। आप इस भर्ती के लिए बिना किसी आवेदन शुल्क के अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों ये थी इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी। अगर अभी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगर आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हो। दोस्तों आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं।